स्टूडेंट्स, <clears throat> आप सभी का डाउटनट ऐप के ऊपर स्वागत है। और आज हम करने जा रहे हैं एनसीईआरटी का, जो हमारे पास क्लास वन का, क्लास प्लस वन का एक हमारे पास टॉपिक है Binomial Theorem. ये आपके school examination point of view से वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और साथ के साथ जब आप हायर स्टडीज के लिए जाते हैं तो वहां पर भी ये आपके टॉपिक बहुत काम में आने वाला है। तो स्टूडेंट्स, now मैं शेयर करता हूं अपनी स्क्रीन और आप मेरे साथ बने रहिए और मेरे को सब्सक्राइब करते रहिए ताकि मैं और इंटरेस्टिंग वीडियो इसी टाइप के डालता रहूं टाइम टू टाइम। स्टूडेंट्स, ये हमारा चैप्टर है Binomial Theorem, इसको आप अच्छे से समझिए। पहले आप एनसीईआरटी को अच्छे से क्लियर करिए, उसके बाद आप कोई एडवांस लेवल की जो बुक है हमारे पास आर डी शर्मा है या कोई हमारे पास कोई कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से कोई इंपॉर्टेंट कोई बुक है तो आप उसको रेफर कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा क्या मोटिवेशन है कि हमने एनसीईआरटी को अच्छे से क्लियर करना है, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में देखिए इसका क्या है, मैं आपको लाइन बाय लाइन पढ़ाऊंगा, इससे आपका इंटरेस्ट बनेगा और आपको टॉपिक के बारे में पूरी तरीके से क्लियरिटी आएगी, ठीक है। तो आप बने रहिए मेरे साथ। <clears throat> देखिए स्टूडेंट्स क्या है इसके अंदर, इंट्रोडक्शन सबसे पहले हम करते हैं। अर्लियर क्लासेस के अंदर हमने क्या पढ़ा था कि हम कैसे स्केयर्स और क्यूब्स जो हैं बाइनोमियल्स के वो कैसे फाइंड आउट करते हैं। जैसे कि आपके पास अगर हो ए प्लस बी का होल स्क्वायर या आपके पास हो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर है इसका फॉर्मूला जब हम, अ, कन्वर्ट करते हैं आइडेंटिटी के अंदर तो कैसे आता है हमारे पास A square plus B square plus two A B, और ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो हमारे पास फॉर्मूला आइडेंटिटी में कन्वर्ट होता है तो कैसे आता है A square plus B square minus में टू ए बी। तो इनको यूज करते हुए we could evaluate the numerical values of numbers like, अब 98 का स्क्वायर अगर आपने फाइंड आउट करना हो तो आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, तो आपके पास दो मेथड है, या तो आप करोगे 98 को 98 से मल्टीप्लाई कर दोगे, या दूसरा और आप क्या कर सकते हैं 100 माइनस में 2, ये आपने इस फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो 100 माइनस में बी यानी कि ए माइनस में बी का होल स्क्वायर, तो हम फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करेंगे A square plus B square minus में टू ए बी, ठीक है। जैसे कि आपको ट्रिपल नाइन का क्यूब फाइंड आउट करना हो तो एक आप क्या कर सकते हो triple nine into triple nine into triple nine, एक ये मेथड है, और दूसरा मेथड आप एक फॉर्मूले की आइडेंटिटी को यूज करके आप इसको इवेल्युएट कर सकते हैं, जैसे कि थाउजेंड माइनस में वन का क्यूब करके, ठीक है। हाउएवर फॉर हायर पावर्स, जैसे कि अगर आपको हायर पावर्स की ओर जाना हो, जैसे आपको सपोज करो ये निकालना हो ट्रिपल नाइन की पावर फाइव, तो उस केस में आपने Binomial Theorem का यूज करना है इसको इवेल्युएट करने के लिए। देखो आपके पास दो मेथड है, या तो ट्रिपल नाइन को आप फाइव टाइम्स जो है वो मल्टीप्लाई करो आपस में, या फिर आप क्या कर सकते हो Binomial Theorem का यूज करके आप एक फॉर्मूले की आइडेंटिटी लिखोगे और उसके बाद आप डायरेक्ट इसका रिजल्ट कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे कि आपको 101 की पावर 6 अगर इसको इवेल्युएट करना हो तो कैसे करोगे आप? 101 इंटू 101 इंटू 101 इंटू 101 ऐसे 6 टाइम्स लिखोगे इसको। या दूसरी ओर आप क्या कर सकते हो, 101 की पावर 6 जो है इसके लिए हम Binomial Theorem का यूज करेंगे और फिर हम इसको इजीली इवेल्युएट कर सकते हैं with the help of binomial theorems. तो इस टाइप की प्रॉब्लम्स के लिए हम Binomial Theorems का यूज करते हैं, ठीक है। तो देखिए the calculations become difficult by using repeated multiplication. इसको हम बोलते हैं रिपीटेड मल्टीप्लिकेशन मेथड। जैसे आप 101 इंटू 101 इंटू 101 अगर हम ऐसे करते हैं सॉल्व, तो इसको हम बोलते हैं क्या, रिपीटेड मल्टीप्लिकेशन मेथड। जैसे आपको सपोज करो दे रखा हो एग्जाम में 98 की पावर 1000, तो आप ये थोड़ा ना है कि 98 इंटू 98 इंटू 98 करते ही जाओगे, तो आप 3 घंटे जो आपके पास 3 आवर्स हैं उसको आप वहीं पर कंज्यूम कर दोगे। लेकिन दूसरी ओर अगर आप Binomial Theorem का यूज करोगे तो आप इसको इजिली इवेल्युएट कर सकते हो with the help of formula identity conversion method, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या हो गया हमारे पास, जब हम इसके लिए लेफ्ट साइड पे जो चीज रखेंगे वो हमारे पास फॉर्मूला हो गया। जब हम इसको कन्वर्ट करते हैं, जैसे कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये क्या है हमारे पास एक फॉर्मूला है। अब इसको जब हम आइडेंटिटी के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो क्या आता है, A square plus B square plus two A B. ऐसे ही हम क्या करेंगे, जो हमारे पास फॉर्मूला होगा उसको हम एक्सपेंड करेंगे with the help of Binomial Theorem, ठीक है। आगे हम देखते हैं it gives an easier way to expand. देखो हमारे पास क्या है, जो Binomial Theorem है वो हमें एक इजियर वे देता है इसको एक्सपेंड करने के लिए। अब जो यहाँ पर n है वो क्या है, एक इंटीजर हो सकता है या फिर एक वो रैशनल नंबर हो सकता है, ठीक है। इंटीजर क्या होगा, पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है। इंटीजर क्या होगा, पॉजिटिव नेगेटिव इंटीजर होगा, और यहाँ पर यह एक रैशनल नंबर हो सकता है जिसको हम p by q की फॉर्म में लिख सकते हैं। In this chapter we study binomial theorem for positive integral indices only. तो हमारे पास जो रहेगा नेगेटिव के लिए हमने नहीं स्टडी करना, हमने सिर्फ पॉजिटिव इंटीग्रल इंडिसेस के लिए स्टडी करना है, यानी कि जो ये n होगा हमारे पास ये एक पॉजिटिव नंबर होगा। This is the introduction of this chapter binomial theorem. तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए आपके पास क्या है, binomial theorem for positive integral indices. अब पॉजिटिव इंटीग्रल इंडिसेस का मतलब क्या है, आपने दो नंबर्स को ऐड किया है और इन दोनों नंबर्स को ऐड करने के बाद जो आपने पावर ली है, जैसे a plus B की पावर 0, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आएगा, 1, और a plus B हमारा नॉट इक्वल टू 0 होना चाहिए, ठीक है। तो ये कंडीशन आपको ध्यान रखनी है कि a plus B जो है आपके पास नॉट इक्वल टू 0 होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो 0 है ये हमारे पास क्या है, एक हमारे पास इंडिसीज है, इसको हम बोल रहे हैं इंडिसीज। जैसे ए प्लस बी की पावर वन, तो ये वन क्या हो गया, पॉजिटिव इंटीग्रल इंडिसेस, ठीक है। अब इसका आंसर क्या आएगा, ए प्लस बी, यानी कि ए प्लस बी को ऐड करने के बाद हमने इसको कितनी बार मल्टीप्लाई किया, एक ही बार मल्टीप्लाई किया। ए प्लस बी का स्क्वायर, यानी कि ए और बी को ऐड करो और ऐड करने के बाद इसको दो बार हमने क्या कर देना है, आपस में मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे अगर हमारा आंसर आ रहा हो ए प्लस बी का आंसर आ रहा हो टू, तो टू इंटू में टू हमारे पास क्या आएगा, फोर। दूसरी ओर हम क्या कर सकते हैं, ए को हम वन मान लें, बी को हम वन मान लें और वन प्लस वन की पावर टू, तो हम इसको अगर इस फॉर्मूला के अंदर रखें A square plus B square plus two A B, तो भी हमारा आंसर क्या आएगा, फोर ही आएगा, ठीक है। यानी कि ए की वैल्यू भी वन, बी की वैल्यू भी वन, देखो आप करके देखना आपका आंसर क्या आएगा, फोर। या आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, ए, ए और बी को ऐड करो और ऐड करने के बाद उसको दो बार आपस में मल्टीप्लाई कर दो। जैसे हमारा आंसर यहाँ पर क्या आ रहा है, ए प्लस बी का टू, टू इंटू में टू यानी कि फोर। या आप दूसरा ये आइडेंटिटी मेथड यूज कर सकते हो, ठीक है। जैसे ए प्लस बी की पावर क्यूब, जैसे आपका आंसर आ रहा हो थ्री, ए प्लस बी का आंसर आ रहा है आपके पास थ्री, तो थ्री की थ्री को हमने थ्री बार आपस में मल्टीप्लाई कर दिया। जैसे थ्री क्रॉस थ्री कितना हो गया, नाइन, नाइन क्रॉस थ्री हमारे पास कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन। या फिर हम इस फॉर्मूले को यूज करें, A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. अब इसके अंदर ए की वैल्यू भी वन रखो और बी की वैल्यू भी वन रखो, तब आप अपना आंसर अगर कैलकुलेट करोगे तब भी आपका आंसर क्या आएगा, ट्वेंटी सेवन। जैसे कि हमारे पास हो ए प्लस बी जो हो टू हो, तो टू की पावर फोर कितना आएगा, सिक्सटीन। या फिर आप इस फॉर्मूले के अंदर पुट करो, ठीक है, जैसे टू की पावर थ्री कितना हो गया, एट इंटू में टू सिक्सटीन। या फिर आप इस फॉर्मूले के अंदर पुट करो, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू वन, तब भी आपका आंसर कितना आएगा, ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ से हमारे पास क्या आते हैं, कुछ कुछ कंक्लूजन आते हैं हमारे पास, कुछ कंक्लूडिंग रिमार्क्स आते हैं, वो आपने अच्छे से समझने हैं। देखो इन एक्सपेंशंस के अंदर हो क्या रहा है हमारे पास, we observe that the total number of turns, the total number of terms in the expansion is one more than the index, is one more than the index. अगर इंडेक्स हमारे पास वन है, ठीक है, ए प्लस बी को हमने ऐड किया और इंडेक्स हमारे पास वन है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स हमारे पास कितनी आ रही है, टू आ रही है। अगर इंडेक्स टू है, नंबर ऑफ टर्म्स हमारे पास कितनी आएँगी, थ्री, एक ज्यादा आएगी नंबर ऑफ टर्म्स। अगर इंडेक्स हमारे पास तीन है तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी आ रही है, चार। अगर इंडेक्स चार है तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी आ रही है, पांच। One two three four five. For example देखो आपको दिया भी हुआ है ए प्लस बी का होल स्क्वायर अगर हमारे पास हो तो नंबर ऑफ टर्म्स इसके अंदर कितनी आएँगी, तीन। A square plus B square plus two A B, तो ए स्क्वायर एक टर्म होगी, बी स्क्वायर एक टर्म होगी और टू ए बी एक टर्म होगी, ठीक है। Powers of the first quantity A देखो ए की जो जो हमारे पास फर्स्ट क्वांटिटी है ए, उसकी पावर जो है वो डिक्रीज होती जाएगी वन से, और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो पावर जो है सेकंड क्वांटिटी जो बी है वो हमारी इंक्रीज होती जाएगी by one in the successive terms. देखो कि यहाँ पर देखो जैसे ए स्क्वायर, अब यहाँ पर जो आपके पास नेक्स्ट टर्म है तो क्या है टू ए बी, यहाँ पे ए की जो है एक पावर वो डिक्रीज होगी और बी की एक पावर इंक्रीज होगी, ठीक है। अब यहाँ पर वन हो गया ए और बी हो गया वन, यहाँ पे ए हो गया जीरो और बी हो गया ट्वाइस, तो बी स्क्वायर आ गया, ए की पावर जीरो क्या होगा वन, ठीक है। तो ये भी हमारे पास कंक्लूडिंग रिमार्क्स, ठीक है। आगे हम देखते हैं थर्ड हमारे पास जो ऑब्जर्वेशन है वो क्या है, in each term of the expansion the sum of the indices of A and B is the same and is equal to the index of A plus B, ठीक है। अब यहाँ पर देखो आपके पास जो वो रहेगा the sum of the indices of A and B is the same. अब यहाँ पर देखो आपके पास हर बार जो इंडेक्स आ रहा है टर्म का वो कितना आ रहा है टू, यहाँ पे इंडेक्स हर बार कितना आ रहा है टू, ठीक है। जैसे ए की पावर वन है, बी की पावर वन है, तो इसका इंडेक्स कितना है ए का वन, बी का इंडेक्स कितना है वन, तो वन प्लस वन कितना आएगा टू। यहाँ पे ए का इंडेक्स कितना है जीरो और बी का इंडेक्स कितना है टू, तो टू प्लस जीरो हमारे पास कितना आएगा टू। यहाँ पे बी का इंडेक्स कितना है जीरो और ए का इंडेक्स कितना है टू, तो टू प्लस जीरो हमारे पास कितना आ रहा है टू। अब जैसे ए प्लस बी की पावर थ्री है तो ये ए और बी का कंबाइंड इंडेक्स है कितना तीन, तो हर बार हमारा जो इंडेक्स रहेगा पावर्स का वो कितना रहेगा, जो ए और बी की जो पावर्स हैं उनको अगर हम ऐड करेंगे तो हर बार हमारे पास आंसर कितना आएगा थ्री। जैसे ए की पावर थ्री है और बी की पावर जीरो है तो थ्री प्लस जीरो कितना हो गया थ्री, ए स्क्वायर बी की पावर वन तो टू प्लस वन कितना हो गया थ्री, ए वन बी की पावर टू तो वन प्लस टू कितना हो गया थ्री, ए की पावर जीरो और बी की पावर थ्री तो थ्री प्लस जीरो हमारे पास कितना हो गया थ्री, ठीक है। तो हमारे पास हर बार जो इंडेक्स आएगा वो थ्री आ रहा है जैसे इसके केस में। अब आगे हम देखते हैं पैटर्न इसके अंदर कौन सा यूज हो रहा है। We now arrange the coefficients in these expansions as follow. अब ये देखो जब हमारे पास a plus B का जो एडिशन करने के बाद जो इंडेक्स देखा हमने कितना आ रहा है जीरो, यहाँ पे फर्स्ट जो हमारे पास है एक्सपेंशन, यहाँ पे इंडेक्स हमारे पास कितना है जीरो और यहाँ पर भी इंडेक्स कितना है हमारे पास जीरो। तो यहाँ पे आपको बताया गया है कि इंडेक्स अगर जीरो हो तो कोफिशिएंट वन आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इंडेक्स अगर हमारे पास वन है तो कोफिशिएंट कितना आएगा, अब ए के आगे क्या लगा हुआ है वन और बी के आगे क्या लगा हुआ है वन, ये उनके कोफिशिएंट्स हो जाएंगे, ठीक है। अगर इंडेक्स हमारे पास टू है तो देखो आपके पास क्या आ रहा है, ए स्क्वायर के आगे क्या लगा हुआ है? वन। ए बी के आगे क्या लगा हुआ है? टू। तो वन टू वन, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर अगर हमारे पास इंडेक्स थ्री है तो हमारे पास जो कोफिशिएंट्स आ रहे हैं वो क्या आ रहे हैं? ए क्यूब के आगे क्या लगा हुआ है? वन। ए स्क्वायर बी के आगे क्या लगा हुआ है? थ्री। ये जो नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं ये क्या है? कोफिशिएंट्स है। अब ए बी स्क्वायर के आगे क्या लगा हुआ है? थ्री। बी क्यूब के आगे क्या लगा हुआ है? वन। तो ये क्या है? कोफिशिएंट्स है, ठीक है। अगर इंडेक्स हमारे पास जैसे फोर है तो यहाँ पर हमारे पास जो कोफिशिएंट्स होंगे वो क्या होंगे? One four six four one, ठीक है। तो एक हमारे पास पैटर्न बन रहा है, ये देखो। Do we observe any pattern in this table? क्या आपको कोई पैटर्न यहाँ पर नजर आ रहा है? दैट विल हेल्प, जो आपकी हेल्प करेगा to write the next row. किसको लिखने में? नेक्स्ट रो को लिखने में। यस वी डू, हाँ हमें नजर आता है। क्या आता है नजर? It can be seen that the addition of ones in the row for index one. देखो जो यहाँ पर हमारे पास है, अगर हम इस रो को देखें, यहाँ पर इंडेक्स अगर वन है तो कोफिशिएंट्स क्या आ रहे हैं? One one. It can be seen that, क्या देखा जा सकता है? The addition of ones in the row for index one gives rise to two in the row for index two. देखो इन दोनों के एडिशन से हमें क्या मिल रहा है? टू, ठीक है। यानी कि इन दोनों के ये जो वंस हैं इनके एडिशन से जो हमें मिडल वाला जो कोफिशिएंट है वो मिल रहा है, ठीक है। जैसे इन दोनों के एडिशन से जो मिडल वाला कोफिशिएंट है हमें वो मिल रहा है, इन दोनों के एडिशन से जो मिडल वाला कोफिशिएंट है वो हमें मिल रहा है, ठीक है। अब इन दोनों के एडिशन से हमें ये जो मिडल वाला कोफिशिएंट है ये मिल रहा है, इन दोनों के एडिशन से जो मिडल वाला कंपोनेंट है हमें वो मिल रहा है, इन दोनों के एडिशन से हमें ये मिल रहा है। जैसे अगर आपको इंडेक्स फाइव के लिए लिखना हो तो आप कैसे लिखोगे? इन दोनों के एडिशन से आपको मिडल वाला मिलेगा, इन दोनों के एडिशन से आपको मिडल वाला मिल जाएगा, इन दोनों के एडिशन से आपको मिडल वाला मिलेगा, इन दोनों के एडिशन से आपको मिडल वाला मिल जाएगा। तो फर्स्ट और लास्ट का जो कोफिशिएंट रहता है वो हमारे पास वन रहता है, और जो मिडल वाले कोफिशिएंट्स हैं वो आप कैसे निकाल सकते हो? जो इंडेक्स हमें दे रखे हैं उनको आपने ऐड करना है, तब आपके पास मिडल वाला जो कोफिशिएंट है वो आपके पास निकल के आ जाता है। जैसे कि आपको यहाँ पर समझाया भी हुआ है। देखो अगर इंडेक्स जीरो है तो कोफिशिएंट कितना है? वन है। अब यहाँ पर आपके पास क्या रहेगा? वन। अगर इंडेक्स वन है तो हमारे पास जो कोफिशिएंट रहते हैं वो वन वन रहते हैं। अगर टू है इंडेक्स तो मिडल वाला जो आपके पास रहेगा वो कहाँ से निकल के आएगा? पीछे वाले वंस को ऐड करने से। तो वन टू वन यानी कि A square plus two A B plus B square, ठीक है।
यानी कि ए स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है? वन, ए बी का कोफिशिएंट कितना है? टू, और बी स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है? वन। तो वन टू वन ये हमारे पास कोफिशिएंट्स हो जाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर इंडेक्स जैसे आपके पास ए प्लस बी की पावर थ्री है तो हमारे पास क्या आ रहा था फॉर्मूला इसका, जब हमने आइडेंटिटी लिया तो क्या आया हमारे पास, a square a a cube plus में three a square b plus में three a b square plus में बी क्यूब। तो ए क्यूब का कोफिशिएंट क्या है? वन। जो हमारे पास three a b a square b है, ये जो ए स्क्वायर बी के आगे नंबर लगा हुआ है ना, ये क्या है बेटा? कोफिशिएंट है। ठीक है, प्लस में थ्री ए बी स्क्वायर, जो ए बी स्क्वायर के आगे नंबर लगा हुआ है ये क्या है? थ्री। तो ये जो नंबर है ना, ये हमारे पास क्या होते हैं? कोफिशिएंट्स होते हैं। तो हम कोफिशिएंट्स भी फाइंड आउट कर सकते हैं और हम क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, जो आपने देखा कि इंडेक्स से हम क्या निकाल सकते हैं कि हर एक टर्म का जो हमारे पास इंडिसेस होगा वो क्या होगा। ठीक है, तो that's the end of my today's lecture. Thank you all, thank you so much.